दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy पर स्वागत है। Railway Group D 2022 officially first phase के Admit Card Download होना शुरू हो चुके हैं, तो फटाफट से आप अपने एडमिट कार्ड को Download कर लीजिए। अगर किसी भी बच्चे का Admit Card Download नहीं हो पाता है किसी भी कारण से, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में दोस्तों बताइएगा, आपसे कॉन्टैक्ट करके आपकी प्रॉब्लम को सोल्व किया जाएगा। सेकेंड फेज के एडमिट कार्ड दोस्तों कब तक आ सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे, एडमिट कार्ड कैसे Download करने हैं वो भी मैं बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और सबसे पहले बता दूं कि हमारे ऑफलाइन बैच के कई बच्चों का एग्जाम दोस्तों 17 अगस्त को है, तो सबसे पहले एनालिसिस सबसे सटीक और सबसे पहले Only Topstudy चैनल पर आने वाला है। तो आप पहले ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को, भाई को, बहन को, जो भी तैयारी कर रहे हैं उन तक भी वीडियो को शेयर करिएगा। आप हमारी 1500 GK और 2000 साइंस की PDF Download करके भी दोस्तों पढ़ सकते हैं। और ये सभी क्लासेस हैं, इनके टाइमिंग नोट कर लीजिए ताकि आप एक भी दिन की वीडियो मिस ना कर सके, क्योंकि एग्जाम चलते रहेंगे, वीडियो आती रहेगी। और एक और चीज़ दोस्तों, कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है वो आरआरबी भोपाल की वेबसाइट पे सबसे पहले और सबसे सटीक होता है। आप इस वेबसाइट पे जाके चेक करते रहा करें। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे नोटिफिकेशन है। सेकेंड, अ, फेज़ की एग्जाम डेट तो आई चुकी है, वो आप सभी को पता चल चुका है, बट आपको बताना है इस टाइम पे कि आपको एडमिट कार्ड कहाँ से Download करने हैं। देखिए click here for exam city slip link, uh, for, uh, CBT phase 1, ये वाला लिंक है दोस्तों। इस पर जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ ऐसा पेज खुल के आ जाएगा। और देखिए यहाँ पे लिखा है candidate of RRC East Central Railway Hajipur, South Central Railway Secunderabad, Western Railway Mumbai can log in to view their city intimation slip for level 1 examination. ये कैसे Download करना है दोस्तों, इसमें सबसे पहले तो आप लोगों को ना अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन जैसे ही नंबर आप डालोगे इसमें, तो इसमें आपको अपना पासवर्ड जो है वो डेट ऑफ बर्थ है आपकी, तो इसमें अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल के लॉगिन करोगे तो लॉगिन करते ही आपका जो एडमिट कार्ड है वो खुल के आ जाएगा। उसको Download कर लेना, उसका प्रिंट आउट निकाल लेना बेसिकली, ठीक है। प्रिंट आउट जरूर निकाल लीजिएगा, उसमें क्या क्या ले जाना है वो भी बताऊंगा। और देखिए अब सेकंड फेज पे आ जाते हैं। सेकंड फेज का एडमिट कार्ड कब तक आ सकता है, जैसे कि आप लोगों को पता है 26/8/2022 से 8/9/2022 तक आपके सेकंड फेज के एग्जाम होने वाले हैं। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा है कि 4 दिन पहले Admit Card Download हो सकते हैं, और आप लोग देख भी पा रहे हैं हमारा 17 अगस्त को एग्जाम है और अब 4 दिन पहले आप अपने Admit Card Download कर सकते हैं। तो वैसे ही दोस्तों यहाँ पर अगर 26, अ, से आपका एग्जाम है, ठीक है, 26 से आपका एग्जाम है सेकंड फेज का, तो अपने एडमिट कार्ड आप Download कर सकते हैं कब से, 22 तारीख से। तो 22 तारीख तक आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा सेकंड फेज का। तो बिल्कुल भी इन चीज़ों से, अ, ये आपके सेकंड फेज के एग्जाम होने वाले हैं, इन चीज़ों में मतलब ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और तीसरा पॉइंट हमारा क्या था दोस्तों, एक बार देख लेते हैं।
एडमिट कार्ड कैसे Download हो गए, ये हो गया। अगर हाँ किसी की भी कोई भी प्रॉब्लम है ना दोस्तों, कमेंट बॉक्स में बता दिया करें, कोई दिक्कत नहीं है, हम बैठे रहते हैं आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और ये दोनों PDF का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और हमारी अभी तक की सारी Playlist, बिल्कुल एग्जाम वाले पर्सन की स्पेशली Playlist है एक, उसको चेक कर लेना दोस्तों। उसमें बहुत सारी वीडियो है जो बिल्कुल अ, मतलब अति संभावित पर्सन है उसमें, आप एक बार चेक कर लेना अभी उसको, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। Topic Wise GK जिसमें सब कुछ कवर करा रखा है, चेक कर लेना, वो Playlist भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तैयारी करते रहिए, मेहनत करते रहिए और पढ़ते रहिए दोस्तों, किसी चीज़ की चिंता मत करिए। All the best, thank you so much, bye bye and take care.